देखिए Green TV यूट्यूब पर भी बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लाक रुपे की सहायता दी जाएगी इस योजना का नाम रास्टे स्वास्थे संरक्षन योजना की घोशना तो हो चुकी है लेकिन ये योजना है क्या जब तक ये पताना चले तब तक कोई भी व्यक्ति इस योजना का लाब भला कैसे ले सकता है तो चले सबसे पहले ये जान प्रती परिवार पांच लाक रुपे की साहता प्रदान की जाएगी। आपको बता दें कि इस योजना की शुरुआत पिछले साल यानि एपरेल में की जानी थी लेकिन कैबिनेट ने इसे अपनी मंजूरी नहीं दी थी। ये राशी कम होने के कारण इसका बहुत ज्यादा फाइदा लोगों को नहीं मिल पाता है। लोग सरकारी अस्पतालों में इलाज तक ही सीमित रहते हैं लेकिन पांच लाक रुपे की योजना से निजी अस्पतालों में भी लोगों को इलाज की सुमिधा मिलेगी। लेकिन अब इससे कई गरीब परिवारों को मदद मिलेगी। जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें। अमरीकी कॉंग्रेस ने पेशेंट प्रोटेक्शन एंड अफोर्डेवल केर एक्ट नाम से हेल्थ केर प्रोग्राम को कानूनी रूप दिया था। जिसे शॉर्ट में अफोर्डेवल केर एक्ट भी कहा जाता है। यहां के राश्चपती बराक उबामा ने 23 मार्च 2010 को इस कानून पर दस्थखत किये थे। जब विपक्षी दल के लोग इसे ओबामा केर कहने लगे तो खुद राश्चपती ओबामा ने इसी नाम को अपना लिया। शायद हो सकता है कि इस योजना को अपने देश में मोदी केर का नाम दिया जाए। वैसे वित्मंत्री अरुन जेटली ने भी इसे विश्व का सबसे बड़ा हेल्थ केर प्रोग्रेम कहा है। वित्मंत्री का मानना है कि इस से कम से कम 50 करोड लोगों को लाब मिलेगा। यानि योजना के तहट अब गरीब परिवारों को हर साल 5 लाख रुपे तक के इलाज पर अपने पैसे खर्च नहीं करने होगे।